उन लोगों के लिए मेरा दरवाज़ा हमेशा के लिए खुला हुआ है जो कहते हैं डायरेक्ट सेलिंग। डायरेक्ट सेलिंग जैसा इजी काम ही नहीं है। प्रोडक्ट में दम होना चाहिए, कंपनियों की यूएसपी होनी चाहिए। बोलते हो ये तो छह साल पुरानी है, मेरे पास इंफ्रास्ट्रक्चर 20 साल पुराने वालों के पास नहीं है, वो इंफ्रास्ट्रक्चर मेरे पास है जो मैंने आपको भी एक झलक दिखाई है। इधर से खरीदा इधर बेचा, इधर से खरीदा इधर बेचा, इसे डायरेक्ट सेलिंग कहते हैं। ट्रेडिंग कहते हैं, ट्रेडिंग क्या कहते हैं? ट्रेडिंग कहते हैं इसको। इधर से खरीदा इधर बेचा, ये डायरेक्ट सेलिंग कहते हैं। ये ट्रेडिंग होती है। डायरेक्ट सेलिंग क्या होती है? अपना रिसर्च का प्रोडक्ट, अपना आर एन डी कराया हुआ प्रोडक्ट, अपने साइंस लगाया हुआ प्रोडक्ट, अपनी योग्यता से बनाया हुआ प्रोडक्ट, योग्यता से वो प्रोडक्ट जब बाज़ार में जाए तो लोग बोले कि मज़ा आ गया। अगर एक डायरेक्ट सेलर को एक कंज्यूमर बोलेगा तेरे प्रोडक्ट लेके मज़ा आ गया, पैसे नहीं, सस्ता महँगा, ये सब अकड़म तकड़म, ये जितने भी बाज़ार में बैठे हैं ये सिर्फ़ आदमी का दिमाग घुमाने का खेल कर रहे हैं। अंडरस्टैंड? पैसे नहीं देखता कोई। कोई डायबिटीज़ वाला पैसे देखेगा? हाँ, जिसके घुटने में दर्द है वो पैसे देखेगा? जिसको बच्चा नहीं हुआ दस साल से बीस साल से भी औलाद है पैसे देखेगा? जिसकी बच्चेदानी की गांठ में रसोली हो पैसे देखेगा? पैसे कोई नहीं देखता, रिज़ल्ट देखता है। यही कहना चाहता हूँ इस प्लेटफॉर्म से कि डायरेक्ट सेलिंग होती है कि जिसको मैंने प्रोडक्ट दिया ना वो डायरेक्ट सेलर ना बने, पर मेरा प्रोडक्ट दस घर में दे के आए, मज़ा आ गया भाई एसलीपीएस के प्रोडक्टों में। ये होते हैं इथिकल रियल डायरेक्ट सेलिंग। इधर से लिया, किसी से सरफ ले रहा है, किसी से साबुन ले रहा है, किसी से चड्डी ले रहा है, किसी से बनियान ले रहा है, उल्लू के पट्टे साहब। फिर बोलते हैं हम डायरेक्ट सेलिंग कर रहे हैं। ये डायरेक्ट सेलिंग होती है? ये बेवकूफ़ बनाना होता है, ये बेवकूफ़ बनाना होता है। डायरेक्ट सेलिंग होती है, मैं करके दिखाऊँगा अभी। मैंने कहा ना लग गया ना सिक्स, सिक्स लग गया। तीन महीने, तीन महीने गिनती कर लेना आज से तीन महीने। जो प्रोडक्ट तुम यूज़ कर रहे हो ना और यूज़ करा रहे हो तीन महीने, टेस्ट ऊपर नीचे हो सकता है, ये मत सोचना पुराना टेस्ट नहीं मिल रहा। तीन महीने challenge स्टेज से कह रहा हूँ, स्टेज से तीन महीने डबल रिज़ल्ट नहीं बढ़ा दिए, डबल नहीं कर दिए तो मेरा नाम संजीव कुमार नहीं, डबल रिज़ल्ट नहीं कर दिए मेरा नाम संजीव कुमार नहीं, रिज़ल्ट डबल करूँगा। लोग कहते हैं ना डायरेक्ट सेलिंग वाले रिज़ल्ट गिराते हैं, मैं रिज़ल्ट बढ़ा के दिखाऊँगा। और एहसास करना हो ना तो तीन महीने बाद ठंडा ब्लास्ट पी लेना, उस रात में एहसास।